दोस्तों, आज तुर्की और सीरिया पूरी तरीके से खंडर में बदल चुके हैं और अब तक तुर्की के 10 शहरों में 2500 से भी ज़्यादा बिल्डिंग पूरी तरीके से खंडर में बदल चुकी हैं। ऐसा तुर्की और सीरिया के इतिहास में 100 साल बाद हुआ है जब इतनी बड़ी तबाही तुर्की और सीरिया में आई हो। दरअसल कल तुर्की में बैक टू बैक तीन earthquake आए हैं। जो पहला earthquake था वो 7.5 मैग्नीट्यूड का था और जो सेकंड earthquake था वो 7.8 मैग्नीट्यूड का था और जो तीसरा earthquake था वो 6 मैग्नीट्यूड का था। इन भूकंप के झटकों की वजह से अब तक तुर्की में करीब 2600 लोगों की जान चली गई है और हज़ारों से भी ज़्यादा लोग अभी भी बिल्डिंगों के मलबे में दबे हुए हैं। इन भूकंप के झटके की वजह से नॉर्थ सीरिया में भी बड़ा भूकंप आया था, जिस वजह से एक हज़ार लोगों की जान चली गई है और इन भूकंप के झटकों की वजह से तुर्की में बड़े बड़े आग के गुब्बार भी देखे जा रहे हैं। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि जो तुर्की में बिल्डिंगें हैं, वो नेचुरल गैस पाइपलाइन के ऊपर जाकर गिर रही हैं, जिस वजह से ये बड़े बड़े धमाके तुर्की में देखने को मिल रहे हैं। और अब तुर्की में लेवल फोर अलर्ट जारी हो चुका है, यानी तुर्की की सरकार के कंट्रोल से अब सब कुछ बाहर हो चुका है। और अब सिचुएशन का कंट्रोल करने के लिए तुर्की ने सभी देशों से मदद मांगी है। सबसे पहले तुर्की की मदद करने के लिए भारत ने ऐलान किया है और भारत की तरफ़ से एनडीआरएफ की दो टीमें भेज दी गई हैं, जिनमें करीब 100 टीम मेंबर हैं। वहीं पर रशिया ने भी अपनी एक टीम को तुर्की की मदद के लिए भेज दिया है। वहीं पर यूके ने भी अपनी एक टीम को तुर्की की मदद के लिए भेज दिया है। और इन भूकंप के झटकों की वजह से सीरिया के बॉर्डर पर एक शहर पूरी तरीके से मिट्टी में मिल चुका है।